प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा 7 का चैप्टर नंबर 9 करेंगे। विज्ञान का चैप्टर नंबर 9, कक्षा 7 का चैप्टर नंबर 9। बच्चों, इसके प्रश्न उत्तर हम करने वाले हैं। अभ्यास के प्रश्न उत्तर देखिए। प्रश्न 1 और 2 में सबसे उपयुक्त उत्तर को चिन्हित करें। शैल कणों के अतिरिक्त मृदा में क्या होते हैं बच्चों? देखिए क्या क्या होते हैं। इसका ग आंसर आएगा खनिज, जैव पदार्थ, वायु और जल। क्या आएगा? खनिज, जैव पदार्थ, वायु और जल होते हैं। जल धारण अक्षमता अधिक होती है, कौन सी मिट्टी की होती है? मृण्मय मृदा की जल धारण क्षमता अधिक पाई जाती है। प्रश्न 3 देखिए, कॉलम ए में दी गई वस्तुओं का कॉलम बी में दिए गए गुणों से मिलान कीजिए। तो बच्चों ये कॉलम ए है और ये कॉलम बी है। जीवों का आवास देने वाली मृदा की ऊपरी परत, बलुई मृदा, मृदा की मध्य परत और मृण्मय मृदा। तो इनके साथ हम मिलान करेंगे कॉलम बी के साथ। देखिए मिलान बच्चों, जीवों को आवास देने वाली सभी प्रकार की मृदा होती है। मृदा की ऊपरी परत को ऊपरी परत गहरे रंग की होती है। बलुई मृदा बड़े कण की होती है या बलुई मृदा के कण बड़े होते हैं। मृदा की मध्य परत ह्यूमस की कम मात्रा पाई जाती है। मृदा की मध्य परत में ह्यूमस कम पाया जाता है। मृण्मय मृदा सघन छोटे कण, मृदे मृण्मय मृदा जो होती है वो चिकनी मिट्टी होती है बच्चों। इसमें जो कणों की का साइज होता है वो काफ़ी छोटा होता है। समझाइए कि मृदा कैसे बनती है। पवन, जल और जलवायु की क्रिया से शैलों अथवा चट्टानों के टूटने पर मृदा का निर्माण होता है। यह प्रक्रम अपक्षय कहलाता है। प्रश्न नंबर 5, मृण्मय मृदा किस प्रकार फसलों के लिए उपयोगी होती है? मृण्मय मृदा अथवा चिकनी मिट्टी अधिक पा-, पानी धारण करने की क्षमता होती है, इसलिए मृदा उन फसलों के लिए उपयोगी होती है जिनको अधिक पानी की आवश्यकता होती है, जैसे गुलाब व चुकंदर। गुलाब व चुकंदर। प्रश्न नंबर 6, मृण्मय मृदा अथवा बलुई मृदा के बीच अंतर बताइए। मृण्मय मृदा और बलुई मृदा के बीच में अंतर निम्नलिखित है। तो बच्चों देखिए इन, इनके बीच में अंतर। मृण्मय मृदा, इस मृदा की अंतःस्रवण दर कम होती है जबकि इसकी अधिक होती है बलुई मृदा की। इस मृदा की जल धारण क्षमता अधिक होती है जबकि बलुई मृदा की जल धारण क्षमता कम होती है।
इस मृदा में बारीक कणों का अनुपात अधिक होता है, बारीक कणों का अनुपात ज़्यादा होता है, जबकि इस मृदा में बड़े कणों का अनुपात अधिक होता है। इसमें बारीक कण ज़्यादा होते हैं, जबकि इसमें कणों की साइज बड़ा होता है। अब देखिए बच्चों प्रश्न नंबर सात, मृदा की अनुप्रस्थ काट का चित्र बनाइए और विभिन्न परतों को नामांकित कीजिए। तो बच्चों देखिए ये हमने चित्र बनाया, ए संस्तर स्थिति, बी संस्तर स्थिति और सी संस्तर स्थिति और आधार सेल। सबसे वाले नीचे वाली परत में बड़ी बड़ी मोटी मोटी चट्टानें हैं और फिर इस सी संस्तर स्थिति के अंदर देखिए कम चट्टानें हैं और बी संस्तर स्थिति के अंदर काफ़ी कम चट्टानें हैं, जबकि ए संस्तर स्थिति में पौधे दिखाए गए हैं और ह्यूमस की मात्रा ज़्यादा होती है। तो बच्चों ये है, इसको कहा जाता है मृदा परिच्छेदिका। तो इस तरह से आप ये चित्र बना सकते हैं। क्वेश्चन आठ देखिए, रजिया ने खेत में अंतःस्रवण की दर से संबंधित एक प्रयोग किया। उसने देखा कि उसके द्वारा लिए गए मृदा के नमूने में से 200 ml जल को अंतःस्रवण करने में 40 मिनट लगे। अंतःस्रवण दर परिकलित कीजिए। तो बच्चों देखिए यहाँ पर मृदा के नमूने में जल की मात्रा 200 ml है। कितनी है? 200 ml है। जल को अंतःस्रवण करने में लगा समय 40 मिनट। अंतःस्रवण की दर पा, बराबर पानी की मात्रा बटे लगा समय। तो अंतःस्रवण की दर पानी की मात्रा है 200 मिलीलीटर 200 और 40 मिनट समय लगा, तो इससे भाग कर देंगे हम। 200 को डिवाइड करेंगे कितने से? 40 से, 0 से 0 और चार पंजा बीस, पाँच मिलीलीटर प्रति मिनट इसकी अंतःस्रवण दर है। तो अंतःस्रवण दर पाँच आ जाएगी बच्चों। क्वेश्चन नंबर नौ है, समझाइए कि मृदा प्रदूषण और मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है। मृदा प्रदूषण और मृदा अपरदन को कम करने के लिए वृक्षों की कटाई और वनोन्मूलन को रोका जाना चाहिए, यानी वनों की कटाई और वृक्षों की कटाई को रोकना चाहिए और हरित क्षेत्र को बढ़ाने के प्रयास किए जाने चाहिए। हरित क्षेत्र बढ़ाने का मतलब है बच्चों ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाने चाहिए। तो ये थी बच्चों आपकी साइंस के चैप्टर नंबर सात के क्वेश्चन आंसर। अगर वीडियो अच्छी लगे तो बच्चों लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।